Ps Toolkit के एल्बम डिजाइन सेक्शन के अंदर यहाँ पर एक स्वैप का बटन दिया हुआ है। ये कैसे काम करता है आइए देखते हैं। मैं कोई सा भी एक टेम्पलेट ओपन कर लूँगा। मैंने यहाँ पर से एक टेम्पलेट ओपन कर लिया। इसके सभी फ्रेम्स को सेलेक्ट करके मैं इसमें फ़ोटो फिल कर लूँगा। यहाँ पर आप देखिए छः फ्रेम है जिसमें से दो वर्टिकल और चार हॉरिजॉन्टल हैं। मैंने फिल फोटो बटन पे क्लिक किया फ्रॉम फोल्डर, और यहाँ पर से मैं चार हॉरिजॉन्टल फ़ोटो ले लेता हूँ और दो वर्टिकल फ़ोटो ले लेता हूँ। मैंने ओके बटन पे क्लिक किया, सभी फ्रेम्स में फ़ोटो फिल हो जाएगी। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में। फ्रेम्स में फ़ोटो फिल होने के बाद अगर आपको लगता है कि ये फ़ोटो यहाँ होनी चाहिए या फिर ये फ़ोटो यहाँ होनी चाहिए तो उनको हम एक्सचेंज कर सकते हैं, स्वैप कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, मैंने इस फ़ोटो को सेलेक्ट किया, मैंने इस फ़ोटो को सेलेक्ट किया और यहाँ पर स्वैप इमेज बटन पे क्लिक किया तो वो दोनों इमेज स्वैप हो जाएंगी। और लेयर पैनल पे देखिए, जो भी फ़ोटो फिल होता है वो as a smart object fill होता है। ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट, स्मार्ट ऑब्जेक्ट, ये भी स्मार्ट ऑब्जेक्ट। तो आप स्वैप करते हैं तो उनकी क्वालिटी में कोई लॉस नहीं होता है। जैसे मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, स्वैप इमेज, तो वो दोनों इमेज स्वैप हो जाएंगी। मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए आपको दो इमेज सेलेक्ट करना है। मैंने ये सेलेक्ट किया, शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए ये सेलेक्ट किया, स्वैप इमेज, तो वो इमेज स्वैप हो जा रही है। तो स्वैप बटन कैसे काम करता है, आपको शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए दो इमेज को सेलेक्ट करना है किसी भी टेम्पलेट्स में फ़ोटो डालने के बाद, और स्वैप इमेज बटन पे क्लिक करना है तो इमेज स्वैप हो जाएगी।